हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका सिविलGyanसिविलGyan में, सपनों की उड़ान में स्वागत है आपका सिविलGyan में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं महात्मा बुद्ध के जीवन परिचय के बारे में, क्योंकि यहाँ से आपके एग्ज़ाम में जो है बहुत सारे क्वेश्चन बन जाते हैं। चलिए हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आप देखते हैं कि महात्मा बुद्ध के जीवन परिचय से हमारे कौन-कौन से क्वेश्चन हमारे एग्जाम में आते हैं। सबसे पहले अगर हम बात कर लें कि जो बौद्ध धर्म था एक जैन धर्म था, तो यहाँ पर आज हम बौद्ध धर्म के बारे में बात करने वाले हैं। गाइस आपका जो बौद्ध धर्म था, बौद्ध धर्म के जो संस्थापक जो आपके बौद्ध धर्म था, बौद्ध धर्म के जो संस्थापक थे उन्हीं का नाम महात्मा बुद्ध था। उन्हीं का नाम क्या था? महात्मा बुद्ध था। तो ये आपके बौद्ध धर्म के संस्थापक थे, इन्हीं का नाम महात्मा बुद्ध था। इनके जीवन परिचय के बारे में जान लेते हैं, यहाँ से कौन से क्वेश्चन हमारे एग्जाम में बनने वाले हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए देखते हैं, ये हैं आपके महात्मा बुद्ध जी। महात्मा बुद्ध का अगर हम जन्म के बारे में बात करें तो इनका जो जन्म हुआ था वो पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में इनका जन्म हुआ था। अगर हम बात करें जन्मस्थान के बारे में तो इनका जो जन्मस्थान था गाइज, इनका जन्मस्थान लुम्बनी, लुम्बनी कपिलवस्तु, लुम्बनी कपिल वस्तु में इनका क्या हुआ था? जन्मस्थान था। इनके पिता का नाम शुद्धोधन, शुद्धोधन, शुद्धोधन। इनको कहा जाता है कि शाक्यों के राज्य थे कपिलवस्तु के ये शासक थे। शाक्यों के राज्य कपिलवस्तु के शासक थे। इनकी माता का नाम था महामाया देवी। माता का नाम क्या था? महामाया देवी। इनके बचपन का नाम क्या था? इनके बचपन का नाम था सिद्धार्थ। इनके बचपन का नाम था गिराई सिद्धार्थ नाम था। इनका जो पालन पोषण किया था, इनका पालन पोषण, इनका पालन पोषण जो हुआ था गौतमी, गौतमी प्रजापति इनका नाम था। और ये क्या थी? इनकी मौसी जी थी, ठीक है। और इनका जो विवाह हुआ था, इनका विवाह महात्मा बुद्ध का जो विवाह हुआ था, अगर विवाह के बारे में बात करें तो इनका विवाह सोलह वर्ष की अवस्था में, और इनकी पत्नी का नाम क्या था? यशोधरा था। पत्नी का नाम यशोधरा था, ठीक है। और इनके जो पुत्र थे, उनके पुत्र का नाम क्या था? राहुल था, राहुल था। तो ये महात्मा बुद्ध से संबंधित कुछ बातें थीं जहाँ पे हमने ये सीखा कि महात्मा बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था, तो पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। जन्मस्थान लुम्बिनी कपिलवस्तु में, पिता शुद्धोधन, माता का नाम महामाया देवी, बचपन का नाम सिद्धार्थ, पालन पोषण इनका किसने किया था? गौतमी प्रजापति ने किया था। और इनका विवाह जो हुआ था, पत्नी का नाम यशोधरा था, सोलह वर्ष की अवस्था में इनका विवाह हो गया और इनके पुत्र का नाम राहुल था। और भी जान लेते हैं इनसे संबंधित जो महत्वपूर्ण घटनाएं हैं जो हमारे एग्जाम में बारंबार आती रहती हैं, चलिए उनके बारे में बात कर लेते हैं।
बुद्ध से संबंधित महत्वपूर्ण घटनाओं के बारे में हम बात करने वाले हैं यहाँ पे कि जिनके संबंधित कुछ घटनाएँ थीं, जैसे कि वो घटनाओं के नाम है महाभिनिष्क्रमण, ज्ञान प्राप्ति को क्या कहा जाता है, प्रथम उपदेश जब इन्होंने दिया उसको क्या कहा जाता है, और उनकी जब मृत्यु होती है उससे क्या कहा जाता है। चलिए बात करते हैं जो गृह त्याग की घटना थी, जो महात्मा बुद्ध ने अपने गृह त्याग की घटना थी, इनकी गृह त्याग की जो घटना होती है उनको हम लोग महाभिनिष्क्रमण कहते हैं, जो कि उनतीस वर्ष की आयु में, उनतीस वर्ष की आयु में इन्होंने गृह त्याग कर दिया था, गृह त्याग दिया था। और ज्ञान की प्राप्ति को हम लोग क्या कहते हैं, ज्ञान की प्राप्ति इनको जहाँ पे हुई थी, ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, स्थान का नाम क्या था, बोध गया, <coughs> सॉरी गाइस, बोध गया बिहार, बोध गया बिहार के अंदर इनको स्थान पे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। और इस घटना को संबोधि कहते हैं। और जो पीपल का वृक्ष था, जहाँ पे बोधि वृक्ष मतलब जहाँ पे उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, वो पीपल वृक्ष था, पीपल, पीपल वृक्ष था। और पैंतीस वर्ष की आयु में, पैंतीस वर्ष की आयु में वैशाख पूर्णिमा के दिन, वैशाख पूर्णिमा के दिन, वैशाख पूर्णिमा के दिन गाइस इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। अगर हम बात करें प्रथम उपदेश, तो इनका प्रथम उपदेश की जो घटना है उसको हम लोग धर्म चक्र प्रवर्तन के नाम से जानते हैं, धर्म चक्र प्रवर्तन के नाम से उसको हम लोग जानते हैं। और ये जो प्रथम उपदेश जो इनका हुआ था वो सारनाथ में, सारनाथ में इनका प्रथम उपदेश था। और इस घटना को हम लोग धर्मचक्र प्रवर्तन के नाम से जानते हैं। और इनकी जो मृत्यु की घटना है उसको हम लोग महापरिनिर्वाण, महापरिनिर्वाण के नाम से जानते हैं। और इनकी मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में वैशाख पूर्णिमा के दिन, वैशाख पूर्णिमा के दिन कहाँ पर, कुशीनगर, कुशीनगर में हुई थी। तो ये महात्मा से संबंधित घटना थी। वैशाख पूर्णिमा के दिन स्थान कुशीनगर, घटना महापरिनिर्वाण कहलाती है। तो ये इनसे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण घटनाएँ थीं। महाभिनिष्क्रमण क्या होता है पूछ लेता है कि महाभिनिष्क्रमण क्या है, तो ज्ञान जो इनके जो गृह त्याग की घटना है उसको महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है। और जो है इनके प्रथम उपदेश को धर्मचक्र प्रवर्तन के नाम से जानते हैं। कहाँ हुआ था, सारनाथ में हुआ था। इनकी मृत्यु को महापरिनिर्वाण कहा जाता है। तो ये महात्मा बुद्ध से संबंधित कुछ घटनाएं थीं।
और उन कुछ बौद्ध प्रतीक हैं, जैसे कि बौद्ध प्रतीकों की अगर हम बात करें तो कमल एवं सांड जो है वो जन्म का प्रतीक है। कमल एवं सांड जो है ये जन्म का प्रतीक है। घोड़ा जो है वो गृह का प्रतीक है, गृह त्याग का प्रतीक है। घोड़ा जो है गृह त्याग का प्रतीक है। अगर बात करें पीपल वृक्ष जो है तो ज्ञान का प्रतीक है, ज्ञान का प्रतीक है। अगर पद चिन्ह का बात करें तो यह निर्वाण का प्रतीक है और स्तूप जो है इनकी मृत्यु का प्रतीक है। तो यह भी क्वेश्चन पूछ लेता है कि कमल एवं साँड़ जन्म का प्रतीक है, घोड़ा गृह त्याग का प्रतीक है, पीपल वृक्ष ज्ञान का प्रतीक है, पद चिन्ह जो था निर्वाण का प्रतीक है, स्तूप जो है आपका मृत्यु का प्रतीक है। तो ये आपके महात्मा बुद्ध से संबंधित गाइस कुछ घटनाएँ थीं जो आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं। यहाँ पे हमने बात किया था कि महात्मा बुद्ध से संबंधित कुछ घटनाओं के बारे में और बौद्ध धर्म के संस्थापक जो थे महात्मा बुद्ध जी थे और महात्मा बुद्ध के कुछ बौद्ध संगीतियाँ हुई थीं। बौद्ध संगीतियों के बारे में बात कर लेते हैं। बौद्ध संगीतियाँ, प्रथम बौद्ध संगीति जो है राजगृह। अगर हम बात करें प्रथम बौद्ध संगीति की तो प्रथम बौद्ध संगीति जो है स्थान कहाँ पे? राजगृह में हुई थी। प्रथम बौद्ध संगीति राजगृह में हुई थी। इसका समय क्या था? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व था। अध्यक्ष कौन थे? महाकश्यप इसके अध्यक्ष थे। अगर बात करें शासनकाल, शासनकाल किसका था? तो अजातशत्रु हर्यक वंश के काल में ये हुई थी। तो प्रथम बौद्ध संगीति चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में, स्थान राजगृह, अध्यक्ष महाकश्यप, शासनकाल अजातशत्रु। बुद्ध इसका उपदेश क्या था कि बुद्ध के उपदेशों को दो पिटकों, विनय पटिक तथा सुत्त पटिक में संकलित किया गया। ये जो है प्रथम बौद्ध संगीति का उद्देश्य था। प्रथम बौद्ध संगीति से संबंधित ये घटनाएं थी। आगे कुछ क्वेश्चन हैं, आगे कुछ बातें हैं द्वितीय बौद्ध संगीति से संबंधित हैं। द्वितीय बौद्ध संगीति के बारे में है कि द्वितीय बौद्ध संगीति जो है तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी और स्थान कहाँ था? वैशाली में। अध्यक्ष कौन थे? सव्यकामी। सव्यकामी, कहीं कहीं सव्यकामी मिलता है, सव्यकामी अध्यक्ष इसके सव्यकामी थे। शासनकाल किसका था? कालाशोक, शिशुनाग वंश के शासनकाल में हुई थी। इस जो बौद्ध संगीति इसका उद्देश्य क्या था? अनुशासन को लेकर मतभेद के समाधान के लिए बौद्ध धर्म स्थापित एवं महासांघिक दो भागों में बट गया, ये उसका उद्देश्य था। अगर हम बात करें तृतीय बौद्ध संगीति की, तो तृतीय बौद्ध संगीति जो हुई थी आपकी पाटलिपुत्र में हुई थी। समय क्या था? दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व या कहीं कहीं दो सौ पचास ईसा पूर्व मिलता है। और इसके जो अध्यक्ष थे वो मोगलीपुत्र, मोगलीपुत्र थे, मोगलीपुत्र थे। शासनकाल इसका कहाँ पे था? अशोक वंश के काल में हुआ था, अशोक मौर्य वंश के काल में ये तृतीय बौद्ध संगीति संपन्न हुई थी। अगर बात करें हम लोग और हाँ, तृतीय बौद्ध संगीति का जो उद्देश्य था, संघ भेद के विरुद्ध कठोर नियमों का प्रतिपादन करके बौद्ध धर्म को स्थायित्व प्रदान करने का प्रयत्न किया गया। धर्म ग्रंथों का अंतिम रूप से संपादन किया गया तथा तीसरा पिटक अभिधम्म पिटक जोड़ा गया। अगर बात करें हम चौथी बौद्ध संगीति की, जो चौथी बौद्ध संगीति आपकी है कश्मीर के कुंडलवन में हुई थी। समय बहत्तर ईसा पूर्व या प्रथम शताब्दी कह सकते हैं, प्रथम शताब्दी ईस्वी या बहत्तर ईस्वी कह सकते हैं, बहत्तर ईस्वी या प्रथम शताब्दी ईस्वी में कह सकते हैं। अध्यक्ष कौन था इसका? तो वसुमित्र इसका अध्यक्ष था। उपाध्यक्ष पूछ लेता है कि चतुर्थ बौद्ध संगीति के जो उपाध्यक्ष थे वो कौन से? अश्वघोष थे। चतुर्थ बौद्ध संगीति के उपाध्यक्ष अश्वघोष थे। अगर शासनकाल की बात करें तो कनिष्क के काल में उद्देश्य बौद्ध धर्म को दो संप्रदायों हीनयान और महायान में विभाजित कर दिया गया। तो ये महात्मा बुद्ध से संगीतियाँ थीं, मतलब बौद्ध संगीतियाँ जो आयोजित हुई थी समय समय पर, उसके बारे में था। जो चौथी बौद्ध संगीति थी उसमें बौद्ध धर्म जो है दो भागों में बट गया था, हीनयान और महायान में डिवाइड हो गया था। तो ये कुछ महात्मा बुद्ध से संबंधित महत्वपूर्ण घटनाएं थीं जो आपके एग्जाम में बारहा पूछी जाती हैं। चलिए इसको हम बौद्ध संगीति को एक बार फिर से देख लेते हैं। क्वेश्चन कैसे बनता है, जैसे कि अगर पूछेगा प्रथम, जो प्रथम बौद्ध संगीति है, ठीक है, प्रथम बौद्ध संगीति से अगर क्वेश्चन पूछेगा तो कैसे पूछेगा कि प्रथम बौद्ध संगीति सबसे पहले पूछ ले स्थान कहाँ था, तो राजगृह, राजगृह में। अध्यक्ष कौन थे, तो महाकश्यप, महाकश्यप इसके अध्यक्ष थे। अगर पूछे शासनकाल तो अजातशत्रु, कौन था? अजातशत्रु। वो कब हुई थी प्रथम बौद्ध संगीति? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। तो ये हो जाएगा कि प्रथम बौद्ध संगीति राजगृह में, स्थान पे अध्यक्ष महाकश्यप, शासनकाल कौन था? अजातशत्रु। और प्रथम बौद्ध संगीति चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी। अगर बात करें हम लोग द्वितीय बौद्ध संगीति की, जो द्वितीय, द्वितीय बौद्ध संगीति हमारी थी, तो द्वितीय बौद्ध संगीति से क्या होगा? समय तीन सौ तिरासी, तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था। और स्थान कहाँ पे? वैशाली। अध्यक्ष कौन थे? सव्यकामी। शासनकाल कौन था? काला शोक, काला शोक, काला शोक। समय तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व, वैशाली, सव्यकामी, काला शोक। अब बात करेंगे हम लोग तृतीय बौद्ध संगीति, तृतीय बौद्ध संगीति। तो तृतीय बौद्ध संगीति में हम हमको हमको क्या जानना है, इसमें भी वही चीज़ हमको पढ़ना है। जो तृतीय बौद्ध संगीति हुई थी 250, कहीं कहीं दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व देखने को मिलता है। और ये पाटलिपुत्र में, स्थान कहाँ पे? पाटलिपुत्र में हुई थी। अध्यक्ष कौन थे? मोगली, मोगलीपुत्र तिस्स नाम था इनका। और किसके शासनकाल में? अशोक के समय हुई थी। अगर हम बात करें चौथी बौद्ध संगीति, फोर्थ सॉरी गाइस, जो चौथी बौद्ध संगीति थी बहत्तर ईसा पूर्व में, बहत्तर ईसा पूर्व कहाँ पे? कुंडलवन। अध्यक्ष कौन थे? वसुमित्र। और इसमें उपाध्यक्ष पूछ लेता है, उपाध्यक्ष जो थे अश्वघोष, अश्वघोष। और किसके शासनकाल में? कनिष्क के शासनकाल में थी, कनिष्क के शासनकाल में ये हुई थी। तो ये बौद्ध संगीतिया के बारे में था आपका कि बौद्ध संगीत समझिए आपके क्वेश्चन थे कि यहाँ से क्वेश्चन बनने वाले होते हैं, ठीक है। और इसका एक इस तरह याद कर सकते हैं, ट्रिक है आर वी पी के, मतलब प्रथम बौद्ध संगीति, द्वितीय बौद्ध संगीति, तृतीय बौद्ध संगीति और चौथी बौद्ध संगीति। प्रथम राजगृह, दूसरी वैशाली, तीसरी पाटलिपुत्र, चौथी कुंडलवन। ये तो हो गया इनके स्थान, ठीक है। इस तरह से याद रख सकते हैं क्योंकि क्वेश्चन में आता है एग्जाम में। राजगृह, वैशाली, पाटलिपुत्र और कुंडलवन। अगर शासनकाल के बारे में पूछे, शासनकाल, शासनकाल में कैसे याद करेंगे? अजात शत्रु, काला शोक। काला शोक में आप देखेंगे काला शोक, ये काला शोक है, मतलब पहला अजात शत्रु हो जाएगा, दूसरा काला शोक। अब दूसरे में देखें काला शोक के बाद जो है काल धन अशोक, तो तीसरी मतलब काल धन अशोक, तो यहाँ से अशोक बाहर निकल के आ जाएगा, तो तृतीय में कौन हो जाएगा? तृतीय, तृतीय में कौन हो जाएगा शासनकाल में? अशोक में। और चौथी देखेंगे, चौथी अगर हम देखेंगे तो यहाँ से अशोक में का देख लीजिए तो क्या हो जाएगा? कनिष्क, कनिष्क। तो इस तरह हम याद कर सकते हैं इनके शासनकाल को। अजातशत्रु, कालाशोक, अशोक से फिर अशोक, कालाशोक का द्वितीय, फिर तृतीय अशोक, फिर यहाँ से का निकाल कनिष्क, चौथी कनिष्क में हो जाती है। फिर उसके बाद हम यहाँ देखेंगे कि राजगृह, वैशाली, पाटलिपुत्र, कुंडलवन, इस तरह हम इनके स्थान को याद कर, कर सकते हैं। तो गाइस जी आपके महात्मा बुद्ध के जीवन से संबंधित घटनाएं थीं और उनका जीवन परिचय था और बौद्ध संगीतों के बारे में था। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हुई होगी। Thank you for watching this video. Please like, share and subscribe CivilGyan YouTube channel को। थैंक यू. जय हिंद, जय भारत।